Yo what's up guys, कैसे आप सभी लोग? Welcome back our new video. आज की वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आपने कल की वीडियो में बोला था कि भाई NEW LEVEL UP GLITCH लेके आओ, old level up glitch game से बैन हो गया है। एंड यार आप लोग कुछ बोलो और मैं उसको करूँ ना, ऐसा तो हो नहीं सकता। पिछली वीडियो मैंने आप लोग को एक ऐसा ग्लिच बताया था जिसकी मदद से आप लोग डबल स्पीड से अपने लेवल को इंक्रीज कर सकते थे एक ग्लिच की मदद से। लेकिन आज की वीडियो में आप लोग को एक ऐसा लेवल अप ग्लिच बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप लोग टेन स्पीड से अपने लेवल को इंक्रीज कर सकते हो। इस वाले प्रोफाइल में मेरा लेवल सेवेंटी सिक्स है एंड अगर आप लोग इस ग्लिच को यूज करते हो तो सिर्फ एक वीक में अपने लेवल को 77 कर सकते हो। And seriously guys 10x speed से आप लोग का लेवल इंक्रीज होने वाला है, आप लोग का आईडी सस्पेंड नहीं होने वाला है। सबसे पहले बता दो, आप लोग के मन में बहुत ज्यादा डाउट रहता है बिकॉज यार कुछ हेटर्स होते हैं ना, कमेंट करते कि भाई मेरा आईडी तीन दिन के लिए सस्पेंड हो गया, लेकिन ये कमेंट नहीं करते कि भाई उन लोगों ने ऑटो क्लिकर यूज किया था, उन लोगों ने लेवल इंक्रीज करने के लिए क्या ट्रिक को यूज किया था, ये नहीं बताते। वो सब मैं बताऊंगा, तो आप लोग का बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस यार एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी के टाइम पे हमारा चैनल इतना डाउन हो गया कि कल की वीडियो में 300 व्यूज भी रीच नहीं हुए, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। एंड आप लोग चाहो तो अपने एक दो फ्रेंड के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, चैनल को ग्रो होने में थोड़ा सा रीच मिलेगी। Let's start this video. And please यार ग्लिच रिलेटेड वीडियोस को बिल्कुल स्किप मत किया करो, क्योंकि अगर आप लोग कोई भी पार्ट को मिस करते हो तो ग्लिच वर्क नहीं करता है। एंड यहाँ पर सबसे पहले आप लोग मेरा आईडी का एक्सपीरियंस देख लो, 5409 है। तो इस ग्लिच को यूज करने के लिए आपको लॉन वुल्फ मोड सेलेक्ट कर लेना है। सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि क्यों प्लेयर्स का आईडी सस्पेंड होता है इस ग्लिच को यूज करके। मैंने काफी सारे प्लेयर्स को देखा है जो इस मोड को सेलेक्ट करके ऑटो क्लिकर को स्टार्ट कर देते हैं और फिर कमेंट करते हैं कि भाई आपकी वजह से हमारा आईडी सस्पेंड हो गया। लेकिन यार ये कमेंट नहीं करते कि भाई हमने ऑटो क्लिकर यूज किया था या 24 घंटे तक इस ग्लिच को यूज किया था, तो क्यों इसको ऐसे यूज किया था और इसको यूज करने का सही तरीका क्या है। प्लेयर्स क्या करते हैं, ऑटो क्लिकर को ऑन कर देते हैं, एक बटन को डाटा पे रख देते हैं एंड एक बटन को बैक प्रेस पे रख देते हैं एंड थर्ड बटन को ऑटो क्लिकर के गेम को स्टार्ट पे रख देते हैं। देन वो प्रोसेस को स्टार्ट कर देते हैं। फिर उनका क्या होता है, उनका फोन साइड में रख करके भाई गेम ऑटोमेटिकली डाटा ऑफ करता है, ऑटोमेटिकली गेम बैक होता है एंड ऑटोमेटिकली गेम स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से free fire का सर्वर इसको डिटेक्ट कर लेता है एंड उनका आईडी तीन दिन के लिए सस्पेंड हो जाता है। एंड अगर वो लोग ऑटो क्लिकर को यूज नहीं करते हैं तो दूसरा वो लोग क्या करते हैं भाई, इस ग्लिच को छह घंटे, सात घंटे, चौबीस घंटे, भाई जो बंदे यहाँ पर सिर्फ इतना कमेंट करते हैं ना कि आपकी ग्लिच से हमारा आईडी सस्पेंड हो गया, इंस्टाग्राम पे वो पूरा मैसेज करते हैं कि उन्होंने कैसे यूज किया, कितने टाइम यूज किया, तो मेरे को सब पता चल जाता है। तो सबसे पहले तो मैं इस ग्लिच को यूज करने का एक स्ट्रेटेजी बता देता हूँ। पहला, आपको ऑटो क्लिकर यूज नहीं करना है। दूसरा, इस ग्लिच को यूज करके आपको दिन का सिर्फ पांच से छह हजार एक्सपीरियंस बढ़ाना है, मतलब लगभग एक दिन में एक घंटा इस ग्लिच को यूज करना है। अगर आप लोग का आईडी फिर भी सस्पेंड हो रहा है सिर्फ एक घंटा यूज करने से, तो आप लोग क्या करो भाई, इस ग्लिच को ना 24 घंटे यूज़ करो, लगभग 24-25 घंटे यूज़ करो। अब देखो, अगर आप लोग को लेवल इंक्रीज करना है और आपका सिर्फ एक घंटा यूज़ करके भी आईडी सस्पेंड हो रहा है, वैसे तो ऐसा नहीं होगा, बट एक घंटा यूज़ करके भी आप लोग का आईडी सस्पेंड हो रहा है, तो आप लोग इसको लगभग 24-25 घंटे यूज़ करो और फिर तीन दिन के लिए आईडी सस्पेंड होने दो। अब जब आप लोग पाँच हज़ार एक्सपीरियंस कलेक्ट कर रहे हो फिर भी आप लोग का आईडी तीन दिन के लिए सस्पेंड हो रहा है, और जब आप लोग तीन चार लाख एक्सपीरियंस कलेक्ट कर रहे हो तब भी तीन दिन के लिए सस्पेंड हो रहा है। तो फायदा तो इसी में है ना कि आप लोग तीन चार लाख एक्सपीरियंस कलेक्ट करके लेवल को अपग्रेड कर लो और उसके बाद तीन दिन के लिए आईडी सस्पेंड होने दो, कोई बात नहीं, चौबीस घंटे खेला है तो तीन दिन के लिए सस्पेंड होना बनता है। ग्लिच को कैसे यूज करना है सबसे पहले वो सिखा देता हूँ, लेकिन यहाँ पर देखा आप लोगों ने मेरे को गेम बैक करने पे 44 का एक्सपीरियंस मिला, सिर्फ 10 सेकंड में 44 का एक्सपीरियंस। हाँ मतलब एक गेम को बैक करने में ज्यादा से ज्यादा 20 सेकंड, मतलब एक मिनट में आप लोग तीन गेम को बैक कर लेते हो और एक गेम में 40 का एक्सपीरियंस मिल रहा है, तो यानी कि तीन गेम में हमको लगभग 120 का एक्सपीरियंस मिलेगा। हाँ तो कैलकुलेट करो, 10 मिनट में 1200 का, 100 मिनट में 12000 का और लगभग 12 घंटे या 13 घंटे में आप लोग को एक लाख बीस हजार का एक्सपीरियंस मिलेगा। और वैसे आप लोग को 70 से 71 लेवल करने में तीन से चार महीने लग जाते हैं और एक लेवल को अपग्रेड करने में तीन से चार लाख का एक्सपीरियंस चाहिए होता है अगर आप लोग का लेवल 70 टू 80 के बीच में है। और अगर आप लोग इस ग्लिच को 24 घंटे यूज करोगे तो लगभग एक दिन में आप लोग 24 घंटा यूज करके दो लाख एक्सपीरियंस कलेक्ट कर लोगे। उसके बाद तीन दिन के लिए आईडी सस्पेंड होगा, फिर 24 घंटे यूज करो, फिर तीन दिन के लिए सस्पेंड होगा, यानी कि आप लोग का आठ दिन में लेवल अप हो जाएगा अगर आप लोग का लेवल 75 से ज्यादा है। और अगर 50-60 आपका लेवल है तो दो दिन में ही आपका लेवल इजीली अप हो जाएगा मेरे भाई। तो अब मैं आप लोग को ग्लिच की तरफ लेके चलता हूँ। जी हाँ, आप लोगों ने सही गेस किया, पुराना लॉन वुल्फ मोड का ग्लिच रिटर्न आ गया है। नेटवर्क को ऑफ किया, गेम को बैक किया, यहाँ पर हमने डाटा को ऑफ कर दिया जो हमारा मोबाइल डाटा है। उसके बाद आपको दो सेकंड तक वेट करना है। अगर आपका नेटवर्क कनेक्शन एरर इस टाइप में आ रहा है तो कोई बात नहीं, आप रिकनेक्ट कर लो एंड डाटा को ऑन करके जब आपका ट्रिपल नाइन इंटरनेट रहेगा तो आपको गेम बैक कर लेना है। नहीं समझे मैं समझा देता हूँ, कोई बात नहीं। देखो आपने गेम स्टार्ट किया, दो सेकंड में आप लोग का गेम स्टार्ट हो जाएगा, आप लोग गेम में पहुंच जाओगे। आपका गेम जैसे ही स्टार्ट होगा तो आपको अपना डाटा को ऑफ कर लेना है जो मोबाइल डाटा होता है। मोबाइल डाटा को ऑफ करने के बाद आपको दो सेकंड वेट करना है, फिर डाटा को ऑन कर लेना है, रिकनेक्ट आ रहा है तो रिकनेक्ट कर लेना है एंड गेम को सडनली बैक कर देना है ट्रिपल नाइन प्लस पिंग में। इससे क्या होगा, आप लोग का गेम तो बैक हो जाएगा लेकिन बैकग्राउंड में आपका गेम चलता रहेगा। बैकग्राउंड में गेम ऐसा चलेगा क्योंकि आपने डाटा ऑन ऑफ किया तो बैकग्राउंड में आपका गेम चल रहा है। उस गेम का एक्सपीरियंस आपको पांच से सात मिनट बाद मिलेगा। बहुत से बंदे क्या करते हैं, एक गेम बैक करके भाई एक्सपीरियंस चेक करते हैं और फिर बोलते हैं भाई एक्सपीरियंस नहीं मिला, तो उस गेम का एक्सपीरियंस आपको लगभग पांच से सात मिनट बाद मिलेगा। ऐसा इसलिए होता है, वो जो आपका गेम है ना वो बैकग्राउंड में चल रहा है तो उस गेम को खत्म होने पांच से सात मिनट लगते हैं और पांच से सात मिनट बाद आपको उसका एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। यहाँ पर देख लो, जब मैंने गेम स्टार्ट किया था तो मेरा एक्सपीरियंस 400 था, लेकिन अभी मेरा थर्टी वन हो गया। आप लोग बोलोगे भाई तीन चार मिनट से ग्लिच को यूज कर रहे हो तो आपको इतना कम एक्सपीरियंस क्यों मिला, बताता हूँ। पर यहाँ पर देख लो हिस्ट्री में मेरा लॉन वुल्फ का मैच ऐड नहीं हुआ है, मेरा हॉरर स्कोर भी माइनस नहीं हुआ है, ध्यान से देख लो, ठीक है। तो ये देखो तो मेरा एक्सपीरियंस कितना हो गया 725। मैंने कोई ट्रिक का यूज नहीं किया, वीडियो बिल्कुल स्क्रिप्टेड नहीं है, बिल्कुल कट नहीं की है वीडियो को, ठीक है। भाई आपका गेम ना बैकग्राउंड में चलता है तो पाँच से सात मिनट गेम को बैक होने में लग जाता है। अगर आपका एनिमी गेम को बैक कर लेता है तो आपको उसी टाइम एक्सपीरियंस मिल जाता है, बट अगर आप लोग का एनिमी आपके बॉट के साथ खेल रहा है तो आपको आपके एक्सपीरियंस मिलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो आपको ग्लिच को यूज करते रहना है, आपको एक्सपीरियंस कुछ टाइम बाद मिल जाएगा। अब ग्लिच को कैसे यूज करना है एक बार फिर से दिखा देता हूँ। मोबाइल डाटा को ऑफ करना है, चार से पाँच सेकंड आपको वेट करना है। अगर आपका डाटा जल्दी आ जाता है तो अच्छी बात है। आप लोग को ट्रिपल नाइन प्लस पिंग में गेम को बैक कर लेना है जब आपका ट्रिपल नाइन प्लस पिंग होगा, उसके बाद आप लोग का गेम में पिंग वापस आएगा और ऑटोमेटिकली गेम भी बैक हो जाएगा। अब भाई तुम लोग को तो लगता है कि सब स्क्रिप्टेड वीडियो बनाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। यहाँ पर देखो मेरा हिस्ट्री पे मैच ऐड नहीं हुआ है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर देख लो मेरा हॉर्नर स्कोर माइनस नहीं हुआ है। बहुत से हेटर्स लोग बिना वीडियो को बिना ग्लिच को चेक करे बस यहाँ पर आके कमेंट करेंगे कि भाई हॉर्नर स्कोर माइनस हो गया, ग्लिच वर्क नहीं कर रहा है, ये नहीं कर रहा है, वो नहीं कर रहा है, वीडियो को स्किप करके देख लेंगे, फिर गलती भी मेरा बताएंगे। यहाँ पर मैंने सिर्फ तीन से चार मिनट आप लोग के सामने ग्लिच यूज किया एंड 500 से 400 एक्सपीरियंस मैंने कलेक्ट कर लिया। अब बड़ी बात ये नहीं है कि मैंने 400 से 500 एक्सपीरियंस कलेक्ट कर लिया, बड़ी बात ये है कि ये मेरा न्यू डिवाइस है एंड मैंने अभी तीन दिन पहले परचेज किया है और मैं इतनी जल्दी गेम बैक कर रहा हूँ। लगभग एक मिनट में मैं तीन गेम बैक कर ले रहा हूँ। तो आप लोग का तो ओल्ड डिवाइस होगा, आप लोग तो एक मिनट में लगभग चार से पांच गेम बैक कर सकते हो और अच्छा खासा एक्सपीरियंस कलेक्ट कर सकते हो। तो ट्रिक और ग्लिच को ट्राई जरूर से करना, बाकी आप लोग की मर्जी है। और वीडियो को अभी तक देख रहे हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना एंड हो सके तो अपने एक दो फ्रेंड के साथ भी शेयर कर देना, थोड़ा सा रीच मिल जाएगी वीडियो को।